Hello friends, welcome back to my channel Job Hunt with Swati. आज मैं आप लोगों के लिए नई जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर के आई हूँ। ये अपॉर्चुनिटी आई हुई है well known logistic company Delhivery की तरफ से। DELHIVERY बहुत ही अच्छा स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम लेकर के आया है, जिसको आप कंप्लीट करने के बाद अश्योर्ड जॉब पा सकते हैं, ठीक है। तो हर तरीके के कैंडिडेट्स के लिए है। अगर कोई फ्रेशर है, ठीक है, और उसको जॉब नहीं मिल रही है या कोई स्किल नहीं है, नहीं पता है कि कहाँ जॉब ढूंढें, जहाँ भी अप्लाई कर रहे हो रिजेक्ट हुआ जा रहा है, आपके पास कोई भी ऐसी क्वालिफिकेशन नहीं है, कुछ भी ऐसी स्किल नहीं है कि आपको कोई अच्छी ठीक ठाक सी भी जॉब मिल सके, तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है। इसके अलावा जो लोग ऑलरेडी जॉब में हैं लेकिन अपने प्रोफाइल को और हायर करना चाहते हैं, सैलरी को और हायर करना चाहते हैं और अच्छी प्रोफाइल पे work करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी काफ़ी बेहतरीन ये अपॉर्चुनिटी रहने वाली है, ठीक है। सो, इस स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के बारे में मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें क्वालिफ़िकेशन क्या मांगा गया है और क्या एज मांगी गई है और कौन-कौन सी पोस्ट आपको मिल सकती है ये कोर्स कंप्लीट करने के बाद, ठीक है। सारी डिटेल्स मैं आपको देने वाली हूँ, ठीक है। सो एलिजिबिलिटी की बात किया जाए तो 22 to thirty thirty two years candidates can apply, ठीक है। तो 22 से 32 साल के एज ग्रुप में अगर आप आते हो, अगर आप फ्रेशर हो या आप एक्सपीरियंस्ड हो, कम से कम टेंथ पास हो, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पे टेंथ पास मांगा हुआ है। Basic proficiency in English and maths, तो देखिए बेसिक की बात की हुई है, अगर आपको लिखना पढ़ना इंग्लिश समझ में आ रहा है, मैथ्स जो है जोड़ घटाना गुणा भाग, इतना जितना अकाउंटिंग मतलब जितना जोड़ घटाने में डेली के यूज़ में जितनी ज़रूरत पड़ती है उतना आप कर पा रहे हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब चलिए बता देते हैं इसमें और सारी डिटेल्स की क्या क्या इसमें प्रॉस्पेक्ट्स हैं, क्या कौन कौन सी जॉब आपको मिल सकती है। जैसे कि असिस्टेंट टीम लीड, ठीक है, इसके साथ है टीम लीड, फिर आती है manage manager centre in charge, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी बड़ी पोजीशंस है, सैलरी रेंज बहुत अच्छी होने वाली है। मेट्रो सिटीज़ में अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो 3.5 है, असिस्टेंट टीम लीडर की बात कर रही हूँ, और अगर आप नॉन मेट्रो में हो तो 3 एल पी ए है, ठीक है। एल पी ए की बात कर रही हूँ मैं, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं है, एकदम नॉमिनल सा डिफरेंस है मेट्रो और नॉन मेट्रो में, ठीक है। मेट्रो में 3.35 एल पी ए है, जबकि नॉन मेट्रो में 3 एल पी ए है, ठीक है। ये असिस्टेंट टीम लीड की बता रही हूँ। टीम लीड की बात किया जाए तो 3.6 एल पी ए और नॉन मेट्रो का 3.3, तो थोड़ा सा हायर है। और अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है मैनेजर या सेंटर इंचार्ज में तो बहुत ही अच्छी सैलरी आपकी रहने वाली है। फाइव एल पी ए रहने वाली है मेट्रो में और नॉन मेट्रो में four point five L P A, तो कुछ खास डिफरेंस नहीं है, अच्छी सैलरी है किसी भी पोजीशन के लिए, ठीक है। अब चलिए इस कोर्स के बारे में मैं आपको बता देती हूँ कि कितने ड्यूरेशन की आपकी इंटर्नशिप रहने वाली है या कोर्स रहने वाला है, ठीक है। इसमें आपको कुछ फीस फ़ी पे करना है नहीं करना है, तो देखिए this is totally funded opportunity. Three weeks का प्रोग्राम है, टोटली फंडेड है, बट तीन ये आपका फीस जो लगने वाली है यहाँ पे ये है थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़, जो कि नॉन रिफंडेबल है। तो जैसे आप कह आ, समझ सकते हो कि एडमिशन फ़ीस समझ सकते हो या फॉर्म फ़ीस समझ सकते हो या एग्ज़ाम फ़ीस समझ सकते हो, या मतलब जैसे भी आप एग्ज़ाम देने के लिए कोई फॉर्म भरते हो ना, तो बस उतनी ही नॉमिनल फ़ीस है चार सौ रुपये। तो देखिए जहाँ जॉब की बात आ गई, ठीक है, और आपके पास कोई स्किल नहीं हो, अगर ये स्किल सिखा रहे हैं तीन हफ्ते की, ठीक है, और उसके बाद अगर आप उसको सक्सेसफुली कंप्लीट करते हो, जॉब की श्योरिटी देती हैं ये, तो चार सौ रुपये मैं कहती हूँ कि बहुत ही कम है, क्योंकि जॉब के लिए तो लोग कितने खर्च कर देते हैं, लाखों रुपए न जाने कौन-कौन से कोर्स में खर्च कर देते हैं, लेकिन उनको जॉब नहीं मिलती। तो आप ऐसी जगह मतलब खर्च करें जो सिर्फ एक कोर्स आपको प्रोवाइड करे, उससे बेहतर है कि जो कंपनी खुद से कोर्स करा रही है और आपको वहाँ से सिलेक्शन की भी अश्योरिटी दे रही है, तो बेहतर है कि आप वहाँ से करें, ठीक है। कंपनी जो कोर्सेस निकालती है, अभी जैसे टीसीएस का भी मैंने वीडियो बनाया था, तो जो कंपनीज खुद से जो कोर्स आउट करती है वो उसी के अकॉर्डिंगली करती है जिसकी उसको रिक्वायरमेंट होती है, जिन स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है। उनको पता होता है कि हमें जो स्किल्स चाहिए कैंडिडेट्स में वो नहीं है, क्योंकि वो चीज़ें ना तो पढ़ाई जाती है और ना ही वो दूसरी कंपनी में वो चीज़ें उतनी सिखाई जा रही है। या अगर हमें फ्रेशर कैंडिडेट्स को रखना है, ठीक है, तो फ्रेशर्स को हमें सिखाना ही पड़ेगा, तो कितने दिन की हमें ट्रेनिंग ही देनी पड़ेगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये अपना स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम लेकर के आए हैं। इसमें आप पहले प्रोग्राम करोगे, कंप्लीट करोगे, मात्र तीन हफ्ते का है। तीन हफ्ता कितना होता है, कितने कितने सालों तो लोगों को जॉब सर्च करने में ही निकल जाते हैं। तो उसमें अगर आपका थ्री वीक्स यानी एक महीने से भी कम, अगर टोटल अगर बात कर लिया जाए कि आपका फॉर्म फिल करते हो, फिर आपका सिलेक्शन होता है, फिर आप आ, क्या कोर्स होता है, कुल मिला के मान लीजिए एक महीना भी मान लीजिए, अगर एक महीने का कोर्स अगर आप सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेते हो, उसके बाद अगर आपकी जॉब लग जाती है तो कितना ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा ये कोर्स आपके लिए, ठीक है। सो, यहाँ पे थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ आपकी असेसमेंट फ़ी लगने वाली है, जैसा मैंने आपको बताया एग्जाम फीस कही है, असेसमेंट फ़ी कही है, जो कि नॉन रिफंडेबल है, ये आपको रिटर्न नहीं होगी, ये एग्ज़ाम फ़ीस है जो लगेगी ही लगेगी, ठीक है।
अब क्या देखते हैं कि इसमें डेट क्या रहने वाली है। Training starts on eighth Jan, आठ जनवरी से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो दिसंबर तक आप अप्लाई कर दीजिए, अभी भी आपके पास समय है, जल्द से जल्द इसके लिए अप्लाई कर दीजिए। चार सौ रुपये फीस कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। स्टार्टिंग पैकेज की बात किया जाए यहाँ पे तो up to three to five lakh per annum, तो तीन से पाँच लाख पर एनम की ये बात कह रहे हैं, ठीक है। लोकेशन की बात किया जाए यहाँ पे तो गुड़गांव, कोलकाता, बेंगलुरु और पुणे, ये चार लोकेशन पे इनका प्रोग्राम होने वाला है, ठीक है। लेकिन सबसे अच्छी बात ये है कि ये एकोमोडेशन और फूड का खर्च भी खुद उठाने वाले हैं, ठीक है। आपको ना तो रहने का और ना ही खाने का पैसा देना है, ठीक है। तो इससे बेहतरीन क्या होगी अपॉर्चुनिटी कि बहुत सारे कैंडिडेट्स जो हैं जो कि छोटे शहरों में रहते हैं और वो बड़े-बड़े शहरों में इसलिए नहीं जा पाते हैं क्योंकि उनको लगता है कहाँ रहेंगे, कहाँ खाएंगे, ठीक है। सो, अगर आपको चार सौ रुपये का खाली आपको फ़ी पे करना है, एग्ज़ाम फ़ी, उसके बाद अगर आपको ट्रेनिंग फ़ी में मिल रही है, रहना खाना फ्री में मिल रहा है, और उसके बाद अगर आप सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेते हो और आपकी जॉब भी लग जाती है, तो ना सिर्फ आपके लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल होगा, आपकी पूरी फैमिली के लिए बेनिफिशियल रहने वाला है, ठीक है। सो, इसका Apply Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज मैं ऐसे लेटेस्ट जॉब अपडेट्स प्रोवाइड करती रहती हूँ। Thanks for watching my channel. Bye bye.